नमस्कार दोस्तों, नेशनल दस्तक पर आप सब लोग का स्वागत है। कल मैं लखनऊ में था और जो मैंने देखा कल वो अद्भुत था, अविश्वसनीय था। आम लोगों में किस तरह की खुशी है आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं। अखिलेश यादव और BSP सुप्रीमो मायावती जो हैं, उनका गठबंधन हो रहा था उनकी पार्टियों का, लेकिन ऐसे लग रहा था जैसे ग्राउंड पर पहली बार इस देश में S C, S T, O B C minority, BAHUJAN का जो सपना मान तथागत बुद्ध ने देखा था, ज्योतिबा फुले, कबीर, रविदास और डॉक्टर अंबेडकर ने जो S C, S T, O B C बनाई, माइनॉरिटी बनाई, और, और जो सपना मान्यवर कांसी राम साहब ने देखा था कि एक दिन बहुजनों की सरकार होगी, वो सपना मैंने लखनऊ में लोगों के आंखों में देखा। ताज होटल के अंदर जब कॉन्फ्रेंस हो रहा था, बाहर सड़कों पर लोग एक दूसरे से गले मिल रहे थे। ओबीसी के हाथ में, एक हाथ में अखिलेश यादव का झंडा और दूसरे हाथ में BSP का झंडा। ये सिर्फ नफ़ा नुकसान का अगर राजनीतिक गठबंधन होता तो कोई कार्यकर्ता ऐसा नहीं कर सकता। ऐसा मैंने बहुत कम देखा है कि दलों का गठबंधन हो और वहाँ पार्टियों के बैनर पोस्टर हों। सपा के दफ्तर में जिस तरह से BSP के झंडे लगे थे, उससे साफ है कि ये गठबंधन नेताओं ने नहीं किया अपने नफ़ा नुकसान के लिए, ये जनता का दबाव था, ये S C, S T, O B C minority का दबाव था और ये नेता मजबूर हुए हैं गठबंधन करने के लिए। SOCIAL MEDIA पर जिस तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, लोग लिख रहे हैं कि गठबंधन सपा बसपा में हुआ है, पेट में मरोड़ टेलीविज़न चैनल के एंकर को हो रहा है, पेट में तकलीफ सवर्ण को हो रहा है, पेट में तकलीफ उन तमाम जातिवादियों को हो रहा है, मनुवादियों को हो रहा है जो नहीं चाहते थे कि BAHUJAN एक हो। मैं देश भर में पिछले तीन साल से घूमता था, मेरे पास कोई जवाब नहीं होता था। लोग मुझसे पूछते थे, शंभू जी, लोगों को भ्रम है, मैं कोई बड़ा पत्रकार नहीं हूँ, आप लोग मान लीजिए, मैं बिल्कुल एक साधारण सा इंसान हूँ जो पत्रकारिता करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप ही की मदद से, आप ही की हेल्प से, आपका खाना खाकर, आपके घर पर सोकर, आपके कपड़े पहनकर, आपसे उधार लेकर मैं पत्रकारिता कर रहा हूँ। नेताओं से मिल लेता हूँ, लेकिन मुझे सच मानिए बहुत कम नेता मुझसे दोस्ती कर पाते हैं, खुश हो पाते हैं, क्योंकि सवाल पूछना मैं जारी रखता हूँ। तो आप लोग बिल्कुल ये मन में मत रखिए कि मैं नेताओं का बहुत करीबी हूँ, नेताओं का दोस्त हूँ या नेता मेरी सुनते होंगे, और मैं चाहता भी नहीं हूँ, सच बता रहा हूँ। वो एक पत, प, पत्रकारिता की अपनी मजबूरी है कि मुझे नेताओं से मिलना पड़ता है, उनसे बातचीत करनी पड़ती है, लेकिन आ, मेरी सबसे जो बड़ी प्राथमिकता है वो BAHUJAN समाज के लोग हैं। आपका दुख तकलीफ है, आपकी सफलता है, आपकी आपकी तकलीफ़ें हैं, आपकी सफलता है, आपकी कहानियाँ हैं। मैं बहुत पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, बहुत पढ़ने का समय भी नहीं मिलता है। पढ़ना ज़रूरी है ये बात मैं मानता हूँ, पढ़ने की कोशिश भी करता हूँ, लेकिन मैं जो भी सीखता हूँ वो इस देश के तमाम BAHUJAN लोगों की बातचीत से। बहुत लोग को शिकायत रहती है कि शंभू तुम अच्छे से बात नहीं करते हो, नाराज़ होते हो।
भरोसा कीजिए, समय की पाबंदी होती है। आप सब लोग जो तमाम लोग जो मिलने आते हैं उनसे जानबूझकर कुछ इस तरह से व्यवहार करता हूं कि आप मुझे कुछ कहें, कुछ सुनाएं। तारीफ इंसान को या तो पागल बना देता है या घमंडी बना देता है या उसको एक आराम आरामगोह में डाल देता है। मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझ पर नज़र बनाए रखिए, मेरी जमकर आलोचना कीजिए और और मुझे बताते भी रहिए कि तुमको ये करना चाहिए, तुमको वो करना चाहिए, शंभू तुम यहाँ गलत कर रहे हो, शंभू तुम वहाँ गलत कर रहे हो। मैं आपके समाज का एक आ, आ, कोई पहचान नहीं बनना चाहता, मैं आपके समाज का एक माध्यम बनना चाहता हूँ और अपनी नेशनल दस्तक के माध्यम से आप लोगों की तकलीफ़ें, सफलता, जीत, हार, खुशी सब शेयर करना चाहता हूँ। तो आप लोग यही तो कहते थे मुझे कि हमारे नेता एकजुट नहीं हो रहे हैं। आप दबाव बनाइए, सही कह रहा हूँ, आप BAHUJAN समाज के लोग दबाव बनाएंगे ना तो ये सारे नेता एक मंच पर आएंगे। ये आज अखिलेश मायावती मिली है, ये ये नहीं, पिछली बार बिहार में दबाव बना था, नीतीश भी आए थे, लालू जी भी आए थे, तेजस्वी भी आए थे। दबाव बनाइए, BAHUJAN समाज का दबाव जो है वो काम करेगा। टेलीविज़न की चिंता मत कीजिए, अखबारों की चिंता मत कीजिए। BAHUJAN समाज के लोग, मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर SOCIAL MEDIA नहीं होता तो रोहित वेमुला का आंदोलन नहीं चलता, अगर SOCIAL MEDIA नहीं होता तो ऊना सहारनपुर दुनिया नहीं जानती, अगर SOCIAL MEDIA नहीं होता तो हमारी जीत, चाहे वो टीना डाबी की सफलता हो, SOCIAL MEDIA नहीं होता तो चाहे वो ग्वालियर का तैराक हो, SOCIAL MEDIA नहीं होता तो तमाम जो BAHUJAN सफलताएं मिली हैं, SOCIAL MEDIA नहीं होता तो सैराट के बारे में नहीं जानते, SOCIAL MEDIA नहीं होता तो हम हमारे एक्टर, डायरेक्टर सबको नहीं जानते। तो SOCIAL MEDIA ने हमें बहुत बदला है और इस SOCIAL MEDIA का ही दबाव है, ये BAHUJAN समाज का दबाव है जो आप SOCIAL MEDIA से व्यक्त करते हैं और उसी वजह से अखिलेश जी जैसे नेता, मायावती जैसे नेता अपनी लड़ाइयाँ भूल के एक मंच पे आ रहे हैं। यकीन मानिए, इस देश में जितने लोग हैं जो जो मायावती की आलोचना करते हैं, BSP की आलोचना करते हैं, मैं उनसे अपील करता हूं, आप BAHUJAN समाज को एकजुट करने के लिए काम कीजिए और यकीन मानिए, अगर आप निस्वार्थ भाव से, ईमानदारी से समाज के लिए काम करेंगे तो आपको सम्मान भी मिलेगा, पहचान भी मिलेगा। सब एमएलए एमपी नहीं बन सकता। आप बताइए ना, 545 एमपी अगर सारे BSP के भी बन जाए तो 545 लोग ही बनेंगे ना, सब विधायक नहीं बन सकता है। सोचिए, बाबा साहब क्या एमएलए एमपी बनने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे? मान्यवर साहब क्या एमएलए एमपी बनने के लिए लड़ाई लड़ रहे थे? कुछ ही लोग होते हैं जो आंदोलन को आगे चलाते हैं। BAHUJAN समाज की ज़रूरत है, संसाधन नहीं आपके पास, गरीबी है। मैं एक वीडियो दिखाऊंगा आज कि BJP की दो दिन की बैठक में कितने करोड़ रुपए स्वाहा हो जाते हैं, तो वो पैसा नहीं आपके पास। लेकिन जो मैंने लोगों की आंखों में जो सपना देखा है, आंखों लोगों में जो दर्द देखा है और लोगों की जो यूनिटी देखी है, उसका प्रतीक है ये सपा बसपा का गठबंधन।
सत्ता में आए ना आए इससे कोई मतलब नहीं है, वो हारेंगे जीतेंगे इससे मतलब नहीं है। ईवीएम का खेल है, वो नहीं भी जीत सकते हैं। ये लोग बहुत ही क्रूर हैं, ये लोग बहुत ही बेईमान हैं, ये लोग किसी तरह से मानवीय नहीं हैं, ये किसी भी कीमत पर सत्ता चाहते हैं, ये लाशों की ढेरी लगा सकते हैं, ये लाश बिछा सकते हैं। इनका शौक रहा है लाशों पर कदम डा-, पैर डाल के सफलता पाना। ये मानवीय नहीं है, ये बाबा साहब नहीं बना पाए, रविदास नहीं बना पाए, कबीर नहीं बना पाए, और ये अखिलेश और मायावती भी इनको मानवीय नहीं बना पाएंगे। लेकिन उन्होंने आपके, आपके दर्द को, दुख को समझा है, वो एकजुट हुए हैं। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ ये BAHUJAN समाज की जीत है। ये अखबार टेलीविज़न जो है वो आपके नेताओं को चोर ठहराता है, बेईमान ठहराता है। इस देश में कल दो दिन की रैली प्रधानमंत्री की, MODI का पंडाल खाली दिखा दूंगा रैली उजड़ने के बाद, तो आपके होश उड़ जाएंगे, आपके होश पाख्ता हो जाएंगे, और तब पता चलेगा कि आपका नेता चोर नहीं है, दरअसल उसको जानबूझकर चोर बनाया जाता है। ये वो लोग हैं जो हमारी बलि लेते थे पुल बनाने के लिए, अपनी महल बनाने के लिए। आज भी इनके दिमाग में यही सब चलता है। <clears throat> तो सपा बसपा का गठबंधन जो है वो विचारों का गठबंधन है, वो जनता का गठबंधन है, S C S T O B C minority का गठबंधन है। मैं इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि मैं जिस तरह का उत्साह देख रहा हूँ, आप देखिए ना किस तरह से SOCIAL MEDIA पर लोग रिएक्ट कर रहे हैं। क्या ये अखबार कर सकता था? क्या ये टीवी वाला एंकर बोल के दिखाएगा? सरकारी नौकरी वाले बोल के दिखाएंगे? इसलिए मैं कह रहा हूँ SOCIAL MEDIA BAHUJAN MEDIA है। सो-, SOCIAL MEDIA लिखता है, रा-, रघुराम राजन को भी बाहर कर दिया, अ, अ, नीति आयोग के, अ, पनगढ़िया बाहर चले गए, आरबीआई के गवर्नर बाहर भाग गया, सीबीआई का डायरेक्टर ने इस्तीफा दे दिया। अब सोच देखना कि बॉस इज्जत से बच जाते हैं, बाइज्जत होके जाते हैं। तो ये तमाम SOCIAL MEDIA पर जो रि-, रिएक्शन है वो आपको दिखाऊंगा। लेकिन सपा बसपा के गठबंधन के बाद जो रिएक्शंस है, आप कल्पना कीजिए कि अगर सपा बसपा और तमाम ऐसे दल, चाहे वो प्रकाश अंबेडकर हो, चाहे वो बावन मिश्राम हो, चाहे वो मानेकर हो, चाहे वो ओबीसी के तमाम लोग हो, स्टालिन हो, ये सब लोग अगर एक साथ आ जाएं, नहीं भी आए, अखिलेश, मायावती, तेजस्वी, हेमंत सोरेन, ये तमाम लोग अगर देश भर में भी चुनाव लड़ जाएं तो बहुजनों की सरकार होगी। ये MODI आपको भड़का रहा है, क्या कहते हैं, मजबूत सरकार चाहिए, मजबूत सरकार चाहिए मारने के लिए, <clears throat> मजबूत सरकार चाहिए नीरव MODI माल्या को, चौकसी को बाहर भगाने के लिए, मजबूत सरकार चाहिए सवर्णों को संविधान बदलने के लिए, मजबूत सरकार चाहिए सवर्णों को आरक्षण देने के लिए, मजबूत सरकार चाहिए आरबीआई को लूट लेने के लिए, मजबूत सरकार चाहिए देश में घूमने के लिए। मान्यवर कांशीराम साहब करते थे, बहुजनों का भला मजबूत सरकार नहीं मजबूर सरकार करेगा। बीपी सिंह की मजबूर सरकार थी। <clears throat> माफ कीजिएगा, मेरा गला खराब हो चुका है बोलते बोलते।
जितना बोलता हूँ पता नहीं कब गला बैठ जाए, कब मैं बोल ही ना पाऊँ, लेकिन जब तक बोलता आवाज़ें हैं बोलता रहूँगा। मान्यवर कांशी राम साहब कहते थे, मजबूर सरकार चाहिए, मजबूत नहीं। बीपी सिंह की मजबूर सरकार थी, बाबा साहब को भारत रत्न मिला, बीपी मंडल की सिफारिशें लागू हुई, मंडल कमीशन लागू हुआ। आज जो अंबेडकर भवन देखते हैं वो बीपी सिंह के समय इशू हुआ था, तमाम वो काम हुआ। फूलन देवी को सजा सजा माफ़ी हुई, फूलन देवी सत्ता में आई। ये मजबूर सरकार का नतीजा है। इसलिए इस देश में मजबूर सरकार बनाइए, संसाधनों पर इनका कब्जा है, मजबूर सरकार नहीं बनाएंगे, सत्ता में भागीदारी नहीं रखेंगे तो ये आपको कुछ नहीं देंगे। समझिए, इनकी मानसिकता नहीं बदली है। मुझे सवर्ण लोग फ़ोन करके, पहले उनसे मैं डेजिग्नेशन पूछता हूँ, तो मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं कलेक्टर हूँ, और तब वो मुझसे सवाल पूछते हैं, वही बेहुदा सवाल, आरक्षण का क्यों विरोध करते हो, हम नहीं है जातिवादी। आप मुझे समझाएंगे आप जातिवादी नहीं हैं। अरे आपकी पूरी ईमानदारी जाति की नींव पर खड़ी हुई। मैं उनसे पूछता हूँ, शहर में बिल्डिंगें किसकी है, मुझे बताओ। सौ में अगर दस बिल्डिंग भी बहुजनों का हो जाए तो मैं मान लूँगा कि जातिवाद खत्म हो गया। दस कह रहा हूँ, सौ में नब्बे तुम्हारा है, आबादी सौ में दस तुम हो और सौ में नब्बे बिल्डिंग तुम्हारी है। सौ में नब्बे बैंक से लोन तुम लेते हो, आबादी सौ में नब्बे बहुजनों की है। सौ में नब्बे इस देश पर संसाधन पर कब्जा है, आबादी सौ में नब्बे हमारी है, और तुम हमें समझाते हो कि जातिवाद खत्म हो गया है। हमें न समझाओ, तुम्हें कबीर न बदल पाए, रविदास न बदल पाए, तुम्हें बुद्ध न बदल पाए, तुम्हें हम नहीं बदल पाएंगे, तुम्हें मान्यवर साहब नहीं बदल पाए, तुम्हें अंबेडकर नहीं बदल पाए। इसलिए मैं कहता हूँ ये लड़ाई आपको उठ के खड़े होने की है। ये तब संभलेंगे जब आप सत्ता में आएंगे, तभी आपको सम्मान से जीने देंगे। इनके दिमाग में बसाए जाति, इनके रोग रग रग में बेईमानी है, ये इंसान हो ही नहीं सकते हैं, इनके डीएनए में बेईमानी है। अगर ये इंसान होते, पूरी दुनिया में शोषण हुआ है, पूरी दुनिया के लोगों ने इंसानियत को बदला है। अब्राहम लिंकन ने अश्वेतों को आज़ादी दी, तो आप समझिए ये मायावती और अखिलेश भी नहीं बदल पाएंगे इनको। आप भ्रम में हैं, बदलना समाज को पड़ेगा, आपको सत्ता में आना पड़ेगा, संसाधन पर कब्जा करना पड़ेगा, आंख में आंख डाल के बात करनी पड़ेगी, इनको जवाब देना पड़ेगा, एकजुट होकर रहना पड़ेगा। और बाबा साहब ने जो मुक्ति का रास्ता दिखाया है, ये डेमोक्रेटिक सिस्टम दिया है, उसको मजबूत करना पड़ेगा। चुनाव आयोग जैसे कॉन्स्टिट्यूशन को, ये चालीस साल से कौन है चुनाव आयोग का मुख्य चुनाव आयोग? इस देश में सारे चीफ जस्टिस कौन बनता है? इस देश में सबसे ज़्यादा कलेक्टर कौन है? इस देश में सबसे ज़्यादा पुलिस कौन है? इस देश में सबसे ज़्यादा जज कौन है? इस देश में सबसे ज़्यादा व्यापारी कौन है? इस देश में सबसे ज़्यादा नौकरी करने वाला कौन है? इस देश में सबसे ज़्यादा पत्रकार कौन है? फिर भ्रष्टाचार क्यों है? फिर हर जगह बेईमानी क्यों है? इसका मतलब तुम बेईमान हो, तुमने इस देश को बेहतर नहीं करने दिया है। अगर इस देश में BAHUJAN समाज की भागीदारी होती, चीफ मिनिस्टर तुम, विधायक तुम, एमएलए तुम, एमपी तुम, हम तो मजदूर थे, हम तो सिर्फ वोटर रहे, फिर भी इस देश को सत्तर साल में क्यों नहीं बदल पाए? ये तुम्हारी जिम्मेवारी है। तुम मायावती अखिलेश को और लालू यादव को कह के खारिज हो जाओगे। इस देश को पेरियार ने बनाया है, कांसीराम ने बनाया है, डॉक्टर अंबेडकर ने बनाया है, बुद्ध ने बनाया, रविदास ने बनाया है। है तुम्हारे पास कोई ऐसा नाम सोशल रिफॉर्मर जिसने समाज के लिए काम किया हो? तुम्हारे इनके बहकावे में मत आइए, इन चैनलों वालों के बहकावे में मत आइए। ये तो गनीमत मानिए कि हम जैसे लोगों को इस चैनल पे नहीं बुलाता है, डर से नहीं बुलाता है, क्योंकि हमने मीडिया में काम किया, हम इनकी धज्जियां उड़ा देंगे। ये ऐसे दलितों को बुलाता है, ये ऐसे बहुजनों को बुलाता है जो इनको जवाब न दे, क्योंकि हमारे जो दलित हैं, हमारे जो BAHUJAN हैं, वो चैनल पर जाते हैं, वो पीआर डेवलप करते हैं कि अगले दिन वो फिर चैनल पर बुलाए। हमने तो चैनल की नौकरी छोड़ी है, ये इसलिए वो नहीं बोलते हैं वहाँ। अगर जानते समझते हैं भी तो नहीं बोलते हैं, अपना चेहरा चमकाना चाहते हैं। हम कोई चेहरा नहीं चमका रहे, हमने नौकरी छोड़ के बाई चॉइस नेशनल दस्तक चुना है। हमारी बातें आपको पसंद आई, हमारा काम आपको पसंद आया, इसलिए आप लोग मुझे जानते हैं। जिस दिन मैं नहीं कर पाऊंगा उस दिन मैं मुझे भुला दीजिएगा। मैं नहीं चाहता कि किसी की कोई चीज़ बपौती हो। इन चेहरा चमकाने वाले लोगों से पूछिए, जब तुम मेरी बातें नहीं रख सकते ईमानदारी से, जितने गेस्ट बन के जाते हैं चैनल पर, ये अपना पीआर बनाते हैं, उस एंकर के हिसाब से बोलेंगे ताकि अगला दिन शो में फिर बनाए और देश भर में इनका नाम हो, डंका बजे, इनको एमएलए एमपी का टिकट मिले। तो इससे भी सावधान रहिए जो BAHUJAN समाज के लोग टेलीविज़न पर जाते हैं और चेहरा चमकाते हैं। अगर वो एंकर से नहीं लड़के आते हैं, एकदम गांठ बांध लीजिए, अगर वो एंकर से नहीं लड़के आता है, अगर वो एंकर को करारा जवाब नहीं देता है, लड़ना मतलब मारपीट नहीं, मौखिक शब्दों की लड़ाई नहीं करता है, ये सारे सवाल नहीं उठाता है, संविधान की बात नहीं करता है, तो समझिए अपना चेहरा चमकाने गया है, इसको एमएलए एमपी का टिकट चाहिए किसी पार्टी से। तो ऐसे ऐसे BAHUJAN गेस्ट जो टीवी पर जो दलित चिंतक है और BAHUJAN चिंतक है, इनसे भी सावधान रहिए, इनसे पूछिए, ये सब जानते हैं फिर बोलते क्यों नहीं है? टीवी वालों से पीआर बनाते हैं, रिश्ता बना के रखते हैं। है BAHUJAN समाज का चैनल इतना सारा, SOCIAL MEDIA है, उस पर अपनी बात मजबूती से रखिए, हम लोग रखते रहेंगे। और किसी चैनल पर जिस दिन हम लोग को मौका मिला, गया था मैं एक बार राज्यसभा टेलीविजन पर, उर्मिले जी को नौकरी से ही निकाल दिया। तो अगर आप, अगर आपका कोई बढ़िया गेस्ट है, अगर दलित समाज BAHUJAN समाज का बढ़िया बात रखने वाला है, तो मैं दावे के साथ कह रहा हूं, अगर वो अपनी बात ईमानदारी से रखेगा, अगला चैनल उसको नहीं बुलाएगा उस दिन से। अगर जिसको लगातार बुला रहा है, समझिए कि वो चैनल, वो आदमी सेटिंग कर रहा है। लेकिन कहा ठीक है, वहाँ भी बात रखने की ज़रूरत है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो SP बसपा का गठबंधन है, इससे देश को सीख लेने की ज़रूरत है। और जनता एकजुट होगी, मैं बार बार कहता हूँ, हमारे नेता एकजुट नहीं होंगे। अगर हम जनता एकजुट हो गए तो नेता तो भाई साहब दौड़ के एकजुट होंगे। अरे वोट की खेती होती है क्या? अरे वोट पेड़ पर उगता है क्या? वोट जनता देती है। सवर्ण दस परसेंट सवर्णों ने ताकत दिखाई, BJP आ गई ना औकात में, दे दिया ना आरक्षण। नब्बे परसेंट BAHUJAN जिस दिन एकजुट हो जाएंगे, अपनी ताकत दिखाएंगे, आपके नेता क्या, अभिनेता क्या, अरे आसमान और जमीन एक कर देंगे आप लोग, वो ताकत है आप लोग की भुजाओं में। मेहनत कश लोग हैं, सड़कें आप बनाते हैं, बिल्डिंगें आप बनाते हैं, जहाज आप बनाते हैं, कुकर आप बनाते हैं, मिलों में मजदूरी आप करते हैं, खेती आप करते हैं। हमसे ताकतवर कौन है? पढ़ाई लिखाई में जब हमको मौका मिला है तो बाबा साहब ने संविधान लिख डाला, बहुजनों ने SOCIAL MEDIA को बदल के रख दिया। मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं गुमान में नहीं हूँ, मैं घमंड में नहीं हूँ, लेकिन हम, हमें आंख में आंख डालकर बात करनी चाहिए। इसलिए मैं कह रहा हूँ तमाम कहानियाँ आएंगी, अभी तो शुरुआत है, पैसा है उनके पास, दर्जनों लोग की पार्टी खोली जाएगी, दर्जन S C S T O B C के लोग पार्टी खोलेंगे। आप MODI को गाली भी देंगे और पार्टी खोलेंगे ताकि S C S T O B C minority का वोट बढ़ जाए। आपको सावधान रहना है, एकजुट रहना है, और एकजुट रहेंगे तो ऐसे अखिलेश मायावती जी की जो लोग जो आज अलग अलग है वो भी एकजुट होंगे, एक मंच पर होंगे। तय कीजिए कौन नेता अच्छा है, लखनऊ जाके देखिए तब पता चलेगा मायावती ने कितना काम किया। मैं मायावती का स्पोक्स पर्सन नहीं हूँ, मैं तो यूपी से भी नहीं हूँ, मेरा तो कोई राजनीतिक नफा नुकसान भी नहीं है, लेकिन मैंने उस महिला का काम देखा है। एज ए चीफ मिनिस्टर उन्होंने जो लकीरें खींची है, जो अंबेडकर में यूपी बनाया है, जो उन्होंने गौतम बुद्धा यूनिवर्सिटी बनाया है, उन्होंने जो हाईवे बनाया है, उन्होंने जो S C S T O B C minority में ठेकेदार पैदा किए, इंजीनियर पैदा किए। मुझे एक इंजीनियर बता रहा था लखनऊ का कि मायावती ने कहा कि नंबर कम हो तो कम हो, रिजर्व सीटें खाली नहीं जाएंगी। पाँच नंबर भी आया है, दलित कोई कैंडिडेट परीक्षा में बैठा है उसको मौका दीजिए, ठेकेदारी दी, तमाम चीज़ें किया उन्होंने, अद्भुत काम किया। इसलिए इस देश का सवर्ण सबसे ज़्यादा मायावती से नफरत करता है, क्योंकि उन्होंने दीवारें बनाई है, इदारे बनाई है, ज्योतिबा फुले इंटर कॉलेज बनाया है, कांसीराम मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल बनाया है, हर जिले में कांसीराम का स्कूल खोला है। इसलिए मैं कह रहा हूँ, तो इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, ये गठबंधन जो है वो जनता का गठबंधन है। और अगर आप लोग एकजुट रहें दो हज़ार उन्नीस में तो बहुजनों का राज आएगा, और वो राज गैर बराबरी को ख़त्म करने के लिए, संविधान को मजबूत करने के लिए, देश को मजबूत करने के लिए आएगा। क्योंकि सीमा पर भी हमारे ही लोग लड़ रहे हैं। अरे सीमा पर भी हमारे लोग दुश्मन से लड़ रहे हैं और घर में तुम हमें मार रहे हो। S C S T O B C minority का बेटा फौज में है, किसान का बेटा फौज में, और तुम हमें घर में मार रहे हो। हमारा ही भाई जवान, सेना का जवान विदेश दुश्मनों से लड़ रहा है और तुम हमें घर में मार रहे हो। पूछिए इनसे, जातीय हिंसा में सबसे ज़्यादा लोग मारे जाते हैं, जातीय हिंसा का सबसे ज़्यादा शिकार होते हैं, और ये हमें ज्ञान दे रहे हैं। ये एकता जो है बहुजनों की एकता की ताकत है। अगर BAHUJAN समाज के लोग इस तरह से एकजुट रहे तो हमारे नेता आज न कल मिलने के लिए मजबूर जरूर होंगे। वीडियो अच्छा लगा हो जरूर शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और कमेंट जरूर कीजिए। और ये जो फेसबुक पर आप लोग डाउनलोड के चलाते हैं ना, ये ठीक नहीं कर रहे हैं। यूट्यूब का लिंक पेस्ट कीजिए और उसको शेयर कीजिए।
शुक्रिया आप सब लोग का। Shambhu Kumar Singh, national Dastak, Delhi.
National Dastak को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।